तो पहले दो-तीन मिनिट मैं इसी पर चर्चा करना चाहूंगा कि शराब घोटाले में जाच एजनसियों कैसी जाच कर रही है क्या मिला अभी तक इसमें मनीज सिसोदिया जी जो की फञेंस मिनिस्टर थे डिप्ती चीफ मिनिस्टर थे उनके उपर सबसे बड़ा आरोप एडी ने और सीबिया ने लगाया है कि मनीज सिसोदिया जीने अपने 14 फोन तोड़ दिये तो इन्होंने सबूत खतम करने की कोशिश की ये सारी जाच वाच करने के बाद इन एजनसिज ने मनीज सिसोदिया प्यारूप लगाया कि 14 फोन तोड़ दिये ये एडी की चार्ट शीट है एडी का डॉक्यमेंट है जिसमें इन्होंने ये 14 फोन का IMEI नंबर लिखा हुआ है कि ये वो 14 फोन है जो मनीज सिसोदिया के थे और जो मनीज सिसोदिया ने इन फोनों को डिस्ट्रेक्ट कर दिया ये एडी के डॉक्यमेंट में है इसी के बाद एडी की सीजर मेमू है एडी कुछ भी सीज करता है तो उसको मेमू इन 14 में से एडी खुदी कह रही है सीजर मेमू की चार फोन हमारे पास है ये इनका सीजर मेमू है इंपाउंडिंग ओर्डर 18 मार्च 2023 का और इंपाउंडिंग ओर्डर 5 जनवरी 2023 का चार फोन उसमें से इनके पास है और एक CBI का ये डॉक्यमेंट है एक फोन CBI के पास है तो 14 में से 5 फोन तो इनके अपने पास ही है जो कह रहे हैं कि मनी सुसोधिया ने तोड़ दी है उन 14 में से 5 फोन ED और CBI के कबजे में है बाकी 9 फोन तो जब इन्होंने ये आरोप लगाया हम तो छोटे लोग हैं हमारे पास इतने साधन नहीं थे लेकिन फिर भी अपने सीमित साधनों से पिछले महीने डेड़ महीने में हमें भी थोड़ी जाच करी तो पता लगा चला बाकी mostly phone एक आद को छोड़के वो भी पता चल जाएगा mostly phone जिन्दा है कोई ना कोई इस्तिमाल कर रहा है और उन phone को कोई volunteer के पास है कोई कहीं है कोई कहीं है कोई ना कोई इस्तिमाल कर रहा है वो मनीश जी के phone नहीं है वो कोई ना कोई इस्तिमाल कर रहा है वो phone जिन्दा है और ये fact की ये phone जिन्दा है ये ED को भी पता है और ये CBI को भी पता है so ED ने और CBI ने जूटा जूट बोलके ओत पे, एफिडेविट पे कोट को गुमराह किया और जूटा सबूत उन्होंने कोट के सामने पेश किया क्योंकि सच तो कुछ मिला नहीं कुछ था ही नहीं, शराब भुटाला कुछ है ही नहीं तो निकाले क्या तो उन्होंने जूट बोलके मनी सिसोधिया को फसाने की कोशिश की कोट को जूट बोला अब ये रोज किसी ना किसी को पकड़ लेते हैं किसी ना इसको गिरफतार कर लिया उसको गिरफतार कर लिया ये कर लिया एक कोई चंदन रे और उनको टॉर्चर करकर के धंकियां दे दे के mentally torture करके, physically torture करके, third degree करके उनसे केचरीवाल का नाम ले लो, मनीज सिसोधिया का नाम ले लो, इनको फसाओ, उनको किया जा रहा है, कोई चंदन रेड़ी हैं, हम तो जानते भी नहीं है कौन है, चंदन रेड़ी को इतना मारा, यह उसकी मेडिकल रिपोर्ट है, चंदन रेड़ी की, मेडिकल रिपोर्ट में लिखा है, patient has alleged trauma to both ears and face by ED officers on 16th September 2022 and 17th September 2022, patient ने दोनों कानों पे और face पे ED officers के द्वारा पिटाई हुई, 16 सितंबर और 17 सितंबर को ऐसा कहा, patient complaining of, यह है कि सुनाई नहीं दे रहा और jaw pain on opening mouth और investigation पे पता चला, right ear mild to moderate mixed hearing loss, left ear severe to profound mixed hearing loss, उसके कान के परदे फट गए, उसको सुनाई नहीं दे रहा, ऐसा चंदन रेड़ी से ED क्या उगलवाने की कोशिश कर रही थी, उसको क्या कहने का दबाव डाला जा रहा था कि उसकी इतनी पिटाई करी कि उसके कान के परदे पट गए, उसको किस कागस पर दस्खत करने के लिए कहा जा रहा था, और उसने जूट बोलने से मना कर दिया तो उसकी पिटाई की उन्होंने, इसके बाद अरुन पिल्लई हैं कोई, उनको धंकिया दी गई, टॉर्चर किया गया, उन्होंने अपना बयान वापस ले लिया, अगले दिन, उस दिन तो उनसे कुछ लिखवा लिया, कहीं साइन करा लिया, लेकिन उसके दो-चार दिन बाद उन्होंने कोट में बयान दिया, कि मुझे टॉर्चर करके बयान लिया गया, समीर महंदरू से टॉर्चर करके बयान लिया गया उन्होंने अपना बयान वापस ले लिया मनस्विनी से टॉर्चर करके बयान लिया गया उन्होंने अपना बयान वापस ले लिया भूशन बेलगवी से टॉर्चर करके ये पांच नाम तो मेरे पास ही है पता नहीं ऐसे कितने लोग हैं जिन लोगों को टॉर्चर करकर के बयान लिये गए ये हो क्या रहा है एक के बाद एक एक के बाद एक एक के बाद एक जितनी लोगों को ये बुला रहे हैं, सब को मारते हैं, पीठते हैं, टॉर्चर करते हैं, एक ऐसा व्यक्ति है, जिसे एक कमरे में उस व्यक्ति को बिठा रखा था, दूसरे कमरे में उसकी वाइफ को और उसके पिता जी को बिठा लिया, और उसको बोलते हैं कि या तो इस का प्रदानमंत्री जी से पूछना चाहता हूँ यह चल क्या रहा है। जहां कोई घोटाला नहीं हुआ वहां पर कोशिश की जा रही है जबरदस्ती करके लोगों से जबरदस्ती करके मार के पीट के धंकियां देके बयान लिखवाने की। एक व्यक्तिया उससे कहा गया कि कल देखते हैं तेरी बेटी उसकी दो जवान बेटियां एक कल देखते हैं तेरी बेटी कॉलिज कैसे पहुचती है। ये जाच चल रही है इन लोगों के एक व्यक्तिया उसके वकील ने कोट में खड़े होके कहा कि हमारे मुख्किल के मेरे मुख्की के उपर दबाव डाला जा रहा है कि दिल्ली के पॉलिटीशन का कोट के अंदर खड़े होके उसने बोला है कि मेरे मुख्किल के उपर दबा करने के बाद यह आरोप लगाते हैं कि सौ करोड़ रुपए की रिश्वत ली गई और दी गई कि वो सौ करोड़ रुपया कहा है एक नया पैसा एक नया पैसा कहा है वो सौ करोड़ रुपया सब इतनी चार सो से ज़्यादा रेड हो चुकी है मनीश सोधिया जी के घर पे रेड हो गई इतने सारे दूसरे लोगो पैसा मिल है कहां एक नया पैसा नहीं मिला सौ करोड़ रुपय का ना कोई ज्वेलरी मिली ना कोई मनीश जी के घर पे गद्दे भी फाड़ दिया इन्हो कुछे नहीं मिला सौ करोड़ में से फिर आरोप लगाया कि सौ करोड़ रुपया गोवा के चुनाव में इस्तेमाल हुआ है जी गोवा के हमारे जितने वेंडर्स थे जिन से हमने काम कराया था सारे वेंडर्स पे रेड मार चुके ये लोग सारे वेंडर्स को इन गिरफता करकर करके statement ले चुके वहां कुछ नहीं मिला सारी payment चेक से हुई है हमारी सारा हिसाब किताब election commission को दिया वहां भी कुछ नहीं मिला गोई चुनाव के अंदर निको देला नहीं मिला तो पैसा गयागा अगर रिश्वत ली तो पैसा गयागा अरे पैसा तो तब मिलेगा ना जब रिश्वत ली गई होगी और रिश्वत दी गई होगी आज मैं इस press conference में कह रहा हूँ कि 17 सिदंबर को शाम को 7 बजे मैंने नरेंद्र मोदी को एक हजार करोडर रुपे दिये थे कर लो गिरफतार उनको ऐसे तो कोई भी इस देश में खड़ा होगी कुछ भी कह देगा मैं कह रहा हूँ कि नरेंद्र मोदी को 17 सिदंबर की शाम को 7 बजे मैंने 1000 करोडर रुपे दिये थे गिरफतार करोगे इस बेसे बें नरेंद्र मोदी को भई में रपास कुछ सबूत तो कहने का कोई तो मैं कहूंगा भी में रपास ये सबूत है मैंने दिये थे ऐसे ही कोई कुछ भी खड़ा होगी कहा देगो और जिरफ्तार कर लोगे सौ करोड रुपे दिये, सौ करोड रुपे दिये, गोवा चना अरे कहां है सबूत? कोई सबूत नहीं है ये policy इतनी शांदार policy थी transparent policy थी जो ब्रश्टाचार खतम कर देती पूरे के पूरे शराब सेक्टर में ये इस बात से साबित होता है कि ये policy जब पंजाब में लागू की गई पूरी copy-paste policy है जब पंजाब में लागू की गई तो इस policy से 50% revenue एक साल के अंदर बढ़ गया 50% revenue दिल्ली के अंदर इन्होंने लागू की करने दी पंजाब के अंदर इनकी चली नहीं क्योंकि पंजाब एक full state है तो मैं मोदी जी को कहना चाहता हूं मोदी जी अगर केजरी वाल भरश्टाचारी है तो फिर इस दुनिया के अंदर कोई इमानदार नहीं है मुद्दा भरश्टाचार है यह नहीं मुद्दा भरश्टाचार की जांच है यह नहीं मुद्दा शराब घोटाला है यह नहीं ऐसा शक्स देश का प्रधानमंत्री जो सर से लेके पैर तक भरश्टाचार के अंदर डूबा हुआ है उसके लिए ब्रश्टाचार मुद्दा कैसे हो सकता है। पिछले मार्च के आखरी हफते के अंदर मैंने इतने सारे असेंबली के अंदर इतने सारे गिनाय थे ब्रश्टाचार जो इन्होंने किनाय इतने ब्रश्टाचार गिनाय थे। इन्होंने तो मेरे को तब ही कह दिया था उस दिन जिस दिन असेंबली में मैंने स्पीच दी थी शाम को संजे सिंग का मेसेज आया है कि कि अर्विंज यह अगला नंबर आपका है। कल सत्यपाल मलिक जी ने एक इंटरिव्यू दिया मैं वो सुन रहा था। सत्यपाल मलिक जी ने कहा मोधी जी को भरष्टाचार से कोई परहेज नहीं है। यह मैं तो नहीं कह रहा हूँ यह तो उनकी अपने गवर्नर कह रहे हैं। सत्यपाल मलिक जी कौन है। सत्यपाल मलिक जी मोधी जी के बहुत खास लोगों में गिने जाते थे। उन्हें पहले उन्हें जम कश्मीर का गवर्नर बनाया, फिर उन्हें गोआ का गवर्नर बनाया, फिर उन्हें मिजुर मिघाले का गवर्नर बनाया, उन्होंने कहा कि मेरे जो इंटरेक्शन हुए मोदी जी के साथ, उसमें पता चला है कि मोदी जी को ब्रश्टाचार से किसी तरह का परीज Haimcoat Júp sih interview में उन्होंने कहा कि इन लोगों के कुछ मुख्य मंत्री हैं जो भृष्टाचार करते हैं पैसे-कठे करते हैं लेकिन वो सारा पैसा मुख्य मंत्री अपने पास नहीं रखते वह पैसा ऊपर भेजते हैं और वहां से वह पैसा उनकी दोस्त की कंपनियों के अंदर इंग्रेस्ट होता है मैंने भी तो इसी तरह का कुछ कहा था अपने उसमें तो चलो मेरी बात तो नहीं मानी अब तो गवर्नर इनके अपने गवर्नर कह रहे हैं तो ऐसा व्यक्ति जो इतना भ्रष्टाचार कर रहा है उसके लिए भ्रष्टाचार मुद्दा हो इनी सकता उनके लिए भ्रष्टाचार मुद्दा थोड़ी है तो फिर यह आम आदमी पार्टी के पीछे क्यों पढ़े हैं पचपतर साल के भारत के इतिहास में किसी एक party को इतनी बुरी तरह से target नहीं किया गया जिस तरह से आम आदमी party को ये लोग target कर रहे हैं नंबर तू को गिरफ़तार कर लिया नंबर थ्री को गिरफ़तार कर लिया और उनको गिरफ़तार करने का तो मकसद इनका यही था कि मेरे मेरी गर्दन तक पहुचना तो अब यह मेरे पीछे पढ़े हैं मुझ तक पहुचने की कोशिश कर रहा है किसी party को इस तरह से नहीं target किया गया जिस तरह से आम आदमी party को target किया गया उसका एक कारण है वो कारण है कि 75 साल के बाद आम आदमी party ने इस देश को एक ऐसी उमीद दी है जो कि कोई party नहीं ले पाई गुजरात के अंदर 30 साल से बीजेपी की सरकार है उसमें 12 साल प्रधान मंतरी मोदी जी खुद वहाँ पे मुख्य मंतरी रहे 30 साल के अंदर ये एक सरकारी स्कूल ठीक नहीं कर पाए एक भी एक भी सरकारी स्कूल ठीक नहीं कर पाए जब मोदी जी को फोटो खिचवाने के लिए सरकारी स्कूल में जाना था तो एक temporary class एक टेंट के अंदर temporary class बनानी पड़ी इनको फोटो खिचवाने के लिए फोटो खिचवाने लाइक सरकारी स्कूल भी नहीं बना पाए और पांच साल के अंदर दिल्ली के हमने सारे सरकारी स्कूलों का काया कल्प कर दिया पांच साल के अंदर हमने सारे सरकारी स्कूल ठीक कर दिये इस देश के लोगों को आम आदमी पार्टी ने एक उमीद दी है कि केवल आम आदमी पार्टी उनकी गरीबी दूर कर सकती है, उनको शिक्षित कर सकती है, उनके बच्चों को रोजगार दे सकती है, आम आदमी पार्टी ने इस देश के लोगों को उमीद दी है, फ्रिधान मं मंत्री जी नहीं चाहते कि वो उमीद आगे बढ़े क्योंकि अभी तक इन सारी पार्टियों को कि मिलके जो लूट चल रही थी अब इनको स्कूल बनवाने पड़ गए इनको अस्पताल बनवाने पड़ गए तो उनको लूटने के लिए पैसे नहीं बचेगा तो कल इन्होंने मेरे को बुलाया है मैं जाओंगा कल CBI में और मैं फिर से अंत में यही कहना चाहता हूँ कि प्रधान मंत्री जी अगर केजरी वाल चवूर है केजरी वाल भरष्टाचारी है तो इस दुनिया में कोई इमान दार नहीं भफिर गिरुभतार को एक गिरफतार करेंगे तो अगर बीजेपी ने CBI को उसको नकार कैसे सकती है बीजेपी के ओर तो मानें गेंगे थारू thank you